जय सियाराम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल Laddu Gopal ke Bhakt में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे निर्जला एकादशी के बारे में। निर्जला एकादशी, जिसे भीमसेन एकादशी और पांडव एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, निर्जला एकादशी अपने नाम से ही स्पष्ट करती है कि इस दिन जल का सेवन नहीं किया जाता है। तो क्या निर्जला एकादशी पर अगर कोई व्यक्ति उपवास रखना चाहे और वो जल का सेवन करना चाहे तो क्या उसे दोष या पाप लगता है? क्या भगवान विष्णु उसकी भक्ति स्वीकार नहीं करते हैं? तो चलिए जानते हैं। भीमसेन एकादशी या फिर पांडव एकादशी, ये एकादशी एक ऐसी एकादशी है जो भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं पांडवों में भीम से खास तौर पर ये व्रत रखवाया था। भीम एक ऐसे योद्धा थे जो अपनी भूख पर, अपने भोजन पर नियंत्रण नहीं रख पाते थे, लेकिन भगवान श्री कृष्ण के कहने पर उन्होंने इस व्रत को किया, पूर्ण विधि विधान के साथ किया। वे सूर्योदय से पूर्व उठे, उन्होंने पूर्ण विधि से पूजन किया, उसके बाद निराजल निराहार रहने का संकल्प लिया, रात्रि भर उन्होंने जागरण किया, पूरे दिन उन्होंने हवन किया, अगले दिन उठकर उन्होंने ब्राह्मणों को भोज कराया, दक्षिणा, इस विधि विधान से भीम ने इस व्रत को किया। तो ये तो थी बात भीम की और ये बात थी द्वापर युग की। लेकिन आज का जो समय चल रहा है वो है कलयुग का समय। इस समय में इस प्रकार से अगर कोई व्रत रख सकता है, कोई इतना सामर्थ्यवान है, तो ये बहुत ही उत्तम है, उसे इस प्रकार से ही व्रत रखना चाहिए। लेकिन ज़्यादातर जो कलयुग के मनुष्य हैं वो इस विधि से व्रत नहीं रख सकते हैं, क्योंकि आज का जो वातावरण है, जो प्रकृति का माहौल है, उसमें ज़्यादातर लोग जो हैं दवाइयाँ खाकर या मेडिसिन्स खाकर जो हैं अपनी दिनचर्या जो है वो बिताते हैं। ऐसे में निराजल रहना अपनी सेहत के साथ स्वयं ही समझौता करने जैसा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि भगवान विष्णु ने नारद मुनि से नारद पुराण के अंदर इस प्रकार से कहा है कि कलयुग में यदि मनुष्य हरि नाम का जाप करते हैं, इस प्रकृति, इस माहौल के बीच में रहकर वह विष्णु नाम का जाप करते हैं, तो उनके समस्त पापों का नाश होता है, मोक्ष के मार्ग तक सुलभ होते हैं। तो सबसे उत्तम कलयुग में है भगवान के नाम का जाप। तो इस दिन निर्जला एकादशी एक बहुत बड़ा दिन है। तो इस दिन क्या करना चाहिए आपको, जो है सूर्योदय से पूर्व उठना चाहिए। आप जल का भी सेवन करें, फलों का भी सेवन करें, दूध आदि का भी सेवन करें और उसके बाद जो है जितना हो सके भगवान विष्णु के नामों का जाप करें। आप किसी भी नाम को चुन सकते हैं, आप राम नाम को चुन सकते हैं, आप कृष्ण नाम को चुन सकते हैं, आप हरे कृष्ण महामंत्र का जाप कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, संकल्प लेकर जाप कर सकते हैं। जितना हो सके आज के दिन जो है आपको जागना चाहिए, क्योंकि जो भी हम जाप या पाठ करते हैं, अगर उसके बाद हम सो जाते हैं या निद्रा ले लेते हैं तो उसका फल जो है वो कम हो जाता है।
तो इसीलिए आज के दिन और आज की जो रात्रि होती है, जो निर्जला एकादशी का दिन होता है, उस दिन ज़्यादा से ज़्यादा जागना चाहिए। ये इस वर्ष 2022 में निर्जला एकादशी का महत्व और अधिक बढ़ रहा है, क्योंकि इस दिन तीन तिथियों का एक साथ संयोग बन रहा है। 11 जून 2022 को एकादशी तिथि भी है और उस दिन द्वादशी तिथि भी लग रही है। द्वादशी तिथि का समापन उसी दिन तीन बजकर चौबीस मिनट पर हो जाएगा और त्रयोदशी तिथि भी लग जाएगी, यानी कि भगवान भोलेनाथ का भी निर्जला एकादशी में संयोग बनेगा। इसलिए रात्रि में जितना हो सके जागें, इसका बहुत अधिक महत्व है। लेकिन आप जो हैं इस बात की बिल्कुल चिंता ना करें कि निर्जला एकादशी है तो हम जल ना पिएं। आप जल अवश्य रूप से पिएं अगर आप मेडिसिन्स लेते हैं, अगर आप वृद्धावस्था के अंदर हैं, अगर आपका काम इस प्रकार का है तो आप ज़रूर से जल पिएं, फल भी खाएं। कोशिश करें कि अन्न का त्याग करें, चावल आदि का सेवन ना करें, किसी का दिल ना दुखाएं और किसी दुराचारी व्यक्ति से आज के दिन बात ना करें। तो इन प्रकार के नियमों को आप पालन करते हुए निर्जला एकादशी का व्रत रखें। इस प्रकार से व्रत रखने से भगवान विष्णु की कृपा अवश्य रूप से प्राप्त होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि निर्जला एकादशी से जुड़े हुए आपके जो भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिल गए होंगे। और साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस, रोचक जानकारियाँ आप तक लाती रहूँ। तो अभी के लिए जय माता दी, जय श्री राम।